हेलो दोस्तो मैं रामदेव आप सभी कर सवागत करता हूँ नोलेज गिरू जी पर जैसा कि आप सभी थमनेल देख रहे हैं अच्छा से सी आर्ट एंट कर आप टीचर बढ़ती से रिलेटिड वीडियो जो के यू के कंडिडेट हैं उनको मिली रहात है हर्याना सरकार को बेज नोटिस कंडिशनल जोइनिंग की मांग कर रहे हैं तो आप इस वीडियो को लाइस तक जरूर देखें और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और साथ ही कैबल का इकन को प्रेस करें ताकि इस चैनल से कोई वीडियो अप्लोड हो तो नोटिफिकेशन आपके पास सबसे प क्राफ्ट डिपलोमा दारकों को मिली रहात सुप्रीम कोर्ट में रिव्यू याचि का मंजूर हर्याना सरकार को बेजा नोटिस पूरी खबर में आपको बता देता हूँ पिछले काफी दिनों से अपने बविश्य के लिए संग्राश कर रहे कुरुक्षे तर्वीस विदा लैसे दूरवर्ती सिक्षा निर्दासालिया से पास और अचसे सी द्वारत चैनित आपके 868 आर्ट एंड क्राफ्ट डिपलोमा दारकों के लिए रहात की खबर हैं सर्वोत नियाले ने उनकी रिव्यू याचि का मंजूर करते वे हर्याना सरकार को नोटिस जारी किया है औ अगली थी थी है वो आपकी 20 मई 2022 दे दी गई है और ओपन कोर्ट के अंदर वही आपकी जो सुनवाई है वो होगी मई की डेट मिली है और डिपलोमा दारकों द्वारा अलग अलग पांच याचि का दायर की थी या आप सभी पता भी कुर्क 26 सव के सभी पाट्य करें हरियाना सरकार में ही नहीं बलकि देश के अन्य राज्यों में भी नोकरी के लिये मानी हैं और कुर्क 26 सव के पास लगबग 15,000 डिपलोमा धारकों पहले से ही देश के अन्य सिख्ष्चन स्थितानों में सेवाई दे रहे हैं और डिप्लोमा दार्कों ने हार नईानी और लड़ाई जारी रखी कृदिशनल जोइनिंग की मांगत शर्वोत निया लेक정이 आदे इसके दिप्लोमा है वो भी बिल्कुल समकाख से है 20,000 बच्चों ने किया था है डिप्लोमा उलखनी है कुरक चेत्रवीश विजाले से दूर बर तीन इर्दे साले दुवारा 2003 से लेकर 2003 तक आर्ट एंड क्राफ डिप्लोमा जो है करवाए गया था और इस दोरान लगव 20,000 बच्चों ने डिप्लोमा किया था और डिप्लोमा के दार पर हरियाना मेशिक से विवागम कारिय करते है अधियापकों की न्यूक्ति के साथ साथ पंजाब दिल्ली में केंद् टारु को जो न्यूक्ति है उसमें हर्याना में वेद माना और इसी एदार पर हर्याना में नहीं नई बर्तियां हुई और डिप्लोमा जारु को न्यूक्तियां मिली लेकिन सर्वो चैनल चाहल suspended दाइर जो दस्श्य आपकी 6257 थी को उसका जो फैसल आया उसके अनुसर भहि यह एक अपडेट है जो कुरुख चैनीज कंडिडेट है तो वह जो आपकी मांग है वह बिल्कुल जोइनिंग की कंडिशनल जोइनिंग की मांग तेज है बिल्कुल आप एक साथ होकर आगे बढ़ें और कुछ पॉजिटिव नूज लेके आए ठीक है तो यह अपडेट थी वह बिल्कुल एक पॉजिटिव नूज है क्योंकि काफी टाइम के संग्रस के बाद आपका जो रिवीव पिटिशन है वह भी मनजूर हुई और ऑपन कॉर्ट के अंदर उसकी हाइरिंग की जाएगी तो एक पॉजिटिव नूज आप सभी के लिए आएगी क्योंकि अभी हर्याना सरकार को नोटिस बेजा है सरकार अगर देखते हैं भी क्या जो कंडिडेटा उनको कंडिशनल जोइनिंग देती है या नहीं देती है जो भी अपडेट आएगी इस बारे में तो आप सभी के साथ सेयर कर दी जाएगी इस वीडियो में यही इन्फरमेशन जादा लाइक करें और चैनल को जादा से जादा सब्सक्राइब करें धन्यवाद